Hello everyone, welcome to my YouTube channel navshiskitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं palak ke bhajiye, वो भी क्रिस्पी। देखिए मुट्ठी भर पालक में हम कितने सारे bhajiye बनाएंगे जो कि पूरा परिवार खा सकता है। एक मुट्ठी पालक से इतने टेस्टी और क्रिस्पी bhajiye बनकर रेडी होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। उसके लिए हमने ये एक मुट्ठी पालक लिया है जिसे हमने बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया है। साथ में हमने बेसन लिया है, ये देखिए, और बेसन उसके बाद इसमें हम डाल रहे हैं अजवाइन, जिसे आप हाथों से थोड़ा सा क्रश कर दीजिए। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है bhajiye में। थोड़ा सा हम इसमें हींग डालेंगे जो कि पेट के लिए अच्छा होता है, जो कि पाचन क्रिया को भी अच्छा करता है। साथ में आप नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं लाल मिर्ची और थोड़ी सी हल्दी पाउडर, और बस इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद हम इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर तैयार करेंगे। इसे हमें अच्छे से मिक्स करके बैटर को तैयार करना है, लेकिन हमें इसका बैटर जो है वो पतला नहीं रखना है, हमें इसे थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है, क्योंकि जब हम इसमें पालक वॉश करके डालेंगे तो पालक का पानी भी होता है और थोड़ी देर के लिए बेसन को हम पहले ही करके रख देंगे तो इससे बेसन अच्छे से गल जाएगा और इससे bhajiye जो हैं वो बहुत अच्छे बनते हैं। यदि हम पहले से इसे थोड़ी देर के लिए घोलकर इस तरीके से रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं तो ये देखिए, अब हम पालक को वॉश कर लेते हैं। वॉश करने के बाद ये देखिए मैंने पालक ले लिया है, इसका सारा पानी निकाल दिया है और बस इस तरीके से हम इसमें से पालक पालक को डाल लेंगे। आप नीचे का पानी बिल्कुल ना डालिए, नहीं तो आपका बेसन और भी ज़्यादा पतला हो जाएगा। अब हमें पानी की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। पालक में भी पानी होता है, तो जब तक हमारा ऑयल गर्म होगा तब तक इसका बैटर जो है वो ऑटोमेटिक थोड़ा सा पतला हो जाएगा और हमारे bhajiye जो हैं वो बहुत ही क्रिस्पी से बनेंगे। इसमें ना हमें सोडा डालने की ज़रूरत है, ना बेकिंग पाउडर डालने की ज़रूरत है। ये ऐसे ही बहुत टेस्टी और कुरकुरे बनते हैं। ये देखिए, बस इस तरीके से इसे करके और रख दीजिए दो मिनट के लिए रेस्ट के लिए। तब तक ऑयल गर्म हो रहा है, ऑयल चेक कर लेते हैं अब कि ऑयल गर्म हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप इसके लिए थोड़ा सा इसके अंदर डाल के चेक करिए। ये देखिए, अब हम यहाँ पे इसमें ज़रा सा टुकड़ा डालकर देखते हैं। ये देखिए, ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। आप मध्य गैस पर पहले सारे भजियों को डाल लीजिए और फिर उसके बाद गैस को तेज़ करके इन्हें बना लीजिए, क्योंकि इसे बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है आँच की। तो आप एकदम यदि तेज़ गैस पे डालेंगे तो यह जलने लग जाएंगे। ये देखिए, और जब इसे मध्य गैस पर डालकर और फिर उसके बाद हम आंच को तेज़ करते हैं तो उससे ये bhajiye बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। बस इस तरीके से हम सारे भजियों को डालकर थोड़ी देर के लिए इसे इसमें इसी तरीके से फ्राई होने देंगे, जब तक ये हल्के से ऐसे इसका कलर चेंज ना हो जाए, जब तक इसे ना पलटे। ये देखिए चेंज हो गया हल्का सा कलर। उसके बाद हम इसे पलट रहे हैं। इसे आप अच्छे से पलट कर और क्रिस्पी होने तक के लिए अच्छे से उलटते पलटते थोड़ी थोड़ी देर में इसे कर दीजिए। फिर देखिए कि ये कितनी जल्दी बनकर रेडी हो जाते हैं। यह खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और बच्चे जो पालक खाने में मुंह बनाते हैं उन्हें आप इस तरीके के bhajiye बनाकर खिलाइए और फिर देखिए कि वह कैसे इसे खाते हैं और रोज़ कहेंगे कि पालक ही लेकर आइए। ये देखिए हमारे bhajiye बनकर रेडी हैं और बस अब हम इन्हें खाने के लिए ये रेडी हैं। यदि आप चाहें तो इन्हें अभी ही सर्व कर सकते हैं और आप यदि कहीं सफ़र में ले जाना हो या पिकनिक पर ले जाना हो तो भी इसे बनाकर और ले जा सकते हैं। ये बहुत अच्छे रहते हैं टेस्ट में और बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होते हैं। ये देखिए <clears throat> बस अब हम दूसरी बैच का भी इसमें डाल देते हैं और जब तक दूसरी बैच का बनेगा तब तक आपने यदि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, खाइए, खिलाइए और बताइए कि आपको कैसे लगी ये bhajiye और आपके कमेंट भी शेयर कीजिए कि आपको कौन से bhajiye पसंद है और नेक्स्ट रेसिपी हम आपके लिए कौन सी बनाकर लेकर आएँ वो भी हमें कमेंट करके बताइए। ये देखिए हमारे सारे bhajiye बनकर रेडी हैं। अब हम इसे चट हरी चटनी और सॉस के साथ में सर्व कर रहे हैं। ये बस इस तरीके से आप भी इसे ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, इवनिंग स्नैक्स में खा सकते हैं, कोई मेहमान आ जाए तो उन्हें बनाकर झटपट खिला सकते हैं। बस आप भी खाइए और बताइए आपको कैसा लगा। Thank you.